दोस्तो जानकारी बहुत ही छोटा सा है लेकिन अगर आप एक beginner है तो आपके लिए बहुत ही काम का है दोस्तो जो beginner होते हैं उनके अंदर एक doubt रहता है doubt यह रहता है कि अगर गारी को आगे बढ़ाना है तो हमें clutch को छोड़ना है जब हम गारी का कलच छोड़ेंगे तो कैसे छोड़ना है एंडी उठाना है कि नहीं उठाना है दोस्तो ये डाउट आपका आज किलियर हो जाएगा लेकिन आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा दोस्तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट भी करता हूँ अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वीडियो कर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को दोस्तो लाइक कर देना अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आय हुए हैं और आपको मेरे चैनल से जुड़ना है तो चैनल को दोस्तो सब्सक्राइब कर लें तो चले दोस्तो मैं आपको बताता हूँ कि गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए गाड़ी का कलच छोड़ते समय आपको अपने एड़ी उठाना है कि नहीं उठाना है दोस्तो यह है आपके गाड़ी का कलच अब मैं आपको बताने वाला हूँ कलच छोड़ते समय आपको देखे दोस्तो अगर आप AD नहीं उठाते हैं तो क्या होता है पहले मैं आपको वो बता देता हूँ देखिए मानों आपने अपनी गाड़ी का कलच दबा कर रखा है आपको अपनी गाड़ी आगे बढ़ाना है तो आप अपने कलच को धीरे धीरे छोड़ेंगे देखिए मैं AD को नहीं उठाऊंगा जब आप धीरे धीरे कलच को छोड़ते हैं तो दोस्तो आपकी गाड़ी आराम से आगे बढ़ती है क्योंकि गाड़ी के अंदर कोई जटका नहीं लगेगा क्योंकि दोस्तो देखिए AD जब आप AD टिका कर रखते हैं और कलच को छोड़ते हैं तो एकदम धीरे धीरे कलच ऊपर आता है क्योंकि दोस्तो AD आपने टिका रखा है तो आपका गाड़ी एकदम स्मूथ आगे बढ़ेगा कोई दिक्कत या परिसानी नहीं होगा तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ अगर आप कलच को छोड़ते समय AD उठा लेते हैं तो क्या होता है मानो आपने अपनी गाड़ी को गेर में लगा रखा है और आपने कलच भी पूरा दबा रखा है अब आप धीरे-धीरे कलच को छोड़ेंगे और आप AD भी उठाते हैं इस तरह से दोस्तो मेरा बहुत ज़्यादा प्रेक्टिस है क्योंकि मैं गाड़ी चलाते समय AD उठा के ही कलच को छोड़ता हूँ तो जब मैं गाड़ी का कलच छोड़ूँगा AD उठा कर तो अच्छे से आगे बढ़ेगा लेकिन उसी जगह पे अगर आप एक बिगनर हैं आप गाड़ी सीख रहें दोस्तो आपको अच्छे से जज़्यमेंट नहीं पता होगा तो सायद आपके गाड़ी में जटके लग सकते हैं और आपका गाड़ी बंद भी हो सकता है तो दोस्तो अगर आप एक बिगनर हैं तो आप कभी भी AD उठाकर कलच को ना छोड़ें हाँ छोड़ सकते हैं लेकिन आपको प्रेक्टिस बहुत अच्छा करना पड़ेगा उसके बाद आप AD उठाकर कलच को इस तरह से छोड़ सकते हैं लेकिन अगर आप एक नए ड्राइवर हैं गाड़ी चलाना सीख रहे हैं तो दोस्तो आप AD को ना उठाएं इस तरह से कलच छोड़ें गाड़ी एकदम अराम से आगे बढ़ेगी अब बात करता हूँ दोस्तो देखिए अगर आप एक बिगनर हैं तो आप इस तरह से कलच को छोड़ सकते हैं लेकिन ट्राफिक के अंदर आपको एक प्राबलम होने वाला है वो भी मैं आपको बता देता हूँ देखिए जब आप AD को नहीं उठाते हैं तो कलच तो आराम से छूड़ता है लेकिन दोस्तो वन टाइम के लिए एक बार के लिए गाड़ी आपने आगे बढ़ा दी तो आपको कलच छोड़ देना है लेकिन अगर ट्राफिक के अंदर यही काम आप करते हैं तो दोस्तो क्या होता है ट्राफिक के अंदर हाप कलच में ही गाड़ी को आगे बढ़ाना पड़ता है फिर रोकना पड़ता है दबा कर कुछ इस प्रकार से जैसे ही गाड़ी आगे बढ़ी तो आप कलच दबा लेते हैं ब्रेक भी दबा लेते हैं तो उस पोजिशन में क्या होगा दोस्तों कि आपका जो ये पैर है धीरे-धीरे उपर की तरफ चड़ता जाएगा फिर आपने कलच को छोड़ा एड़ी आपने वहीं पर रखा फिर आपने कलच को दबा लिया तो आपका पैर आगे धीरे-धीरे खिसकता जाएगा फिर वापस आपने कलच को छोड़ा उसी प्रकार से फिर आपने कलच को दबा लिया तो देखे दोस्तो पैर धीर धरे आगे चला जाएगा और एक समय ऐसा आएगा कि आपको गाड़ी चलाने में बहुत दिक्कत होगा या तो आपको दोस्तो बार-बार पैर को इस तरह से खिसकाना पड़ेगा इस तरह से जैसे पैर आपको आगे खिसकेगा तो आपको अपना पैर फिर नीचे लाना पड़ेगा इस तरह से तो बार-बार आपको ये काम करना पड़ेगा ट्राफिक के अंदर तो दोस्तो मेरा राय ये है कि आप अच्छे से प्रेक्टिस कर लें एड़ी उठा कर कलच छोड़ने का तो मुझे उमीद है कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और सेर कर देना अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो दोस्तो बिंदास पूछिए मैं पूरा कोसिस करूँगा कि आपके सवाल का सवाब दे सकूँ तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ जय हिंद जय भारत जय महराश्टर